आजकल हमारे होटल और टूरिजम इंडस्ट्री बाप तेजी से बढ़ रही है और उसमें काम करने वाले हुनर्मन युवाओं की डिमांड भी बहुत बढ़ रही है कैसे देश में परियटन इंडस्ट्री की ग्रोथ के कारण सबसे ज्यादा जिस खेतर में गती आई है वो है होटल इंडस्ट्री होटल इंडस्ट्री में खास हुनर्मन लोगों की जरूरत पड़ती है फिर चाहे शेफ हो रूम सर्विस हो हाउस किपिंग हो या फिर मैनेजमेंट हो हर जगा हुनर में माहिर युवाओं की मांग होती है होटल इंडस्ट्री में काम करने वाले यवां को न किवल अच्छा मौहल मिलता है बलकि सेलरी भी अच्छी खासी मिलती है अगर आप खुद को होटल इंडस्ट्री में काम करने के लिए इसी विशेश काम में हुनरमंद बना लेते हैं तो आप एक अच्छी नौकरी आहसानी से पा सकते हैं होटल इंडस्ट्री में वैसे तो कई जाब रोल हैं लेकिन अगर खानी की बात करें तो हर कोई ऐसे होटल में जाना चाहेगा जहां बढ़िया खाना मिलता हो यानि जहां का शेफ बढ़िया हो खाना बनाना एक खास होना है जिसमें अगर आपकी रुची है तो आप इसमें कोशल प्रशिक्शन हासिल कर सकते हैं होटल इंडस्ट्री में शेफ की नौकरी भारत में तो मिली जाती है बलकि विदेशों में भी आहसानी से मिल जाती है फुट प्रडाक्शन होटल में खाना बनाने की कला ऐसे तमाम कोशनों से भरी पड़ी है जिसमें विबिन प्रतान के कुजीन्स हैं तकनीकिया हैं जहां हुनरमंद होने की जरूरत पड़ती है हमारे पास कॉंटिनेंटल, इंडियन, मेक्सिकन, ठाई जैसे कई कुजीन्स हैं जो पूरी दुनिया में मौजूद है और जब इन युवाओं को इन सब के बारे में कौशन ट्रेनिंग मिल जाती है हुनर का सही विकास तभी होता है जब उसे निखड़ने का मौका मिलता है हमारी सरकार इस बात को अच्छी तरह से समझती है इसी को ध्यान में रखते हुए देश में युवाओं के बेहतर विकास के लिए प्रधान मंतरी कौशल विकास योजना के जरगे उन्हें प्रशिक्षन दे कर हुनर मंद बनाया जा रहा है हमारे प्रधान मंतरी ने ये पहचान की कि हमारे भारत के युवाओं में हुनर की खासा कमी है तो उन्होंने इसके लिए आखारिकर्म की शुरुआत की है और मैं मानता हूँ कि ये प्रधानमंत्री जी का बहुत अच्छी पहल है आज के समय में भार्तिय शिक्षर संसाएं युवाओं को भुनर्मन करने के एक तरफ जादा ध्यान दे रही है मेरा मानना है कि आने वाले समय में प्रधानमंत्री जी की ये पहल देश के निर्मार और विकास में एक एहम भूमिकार निभाएगी होटल की सबसे पहली पहचान उसकी साफ सफाई से होती है कमरे को किस तरह से सजाना है बेट कैसे लगाना है ये सभी काम कुशल प्रशिक्षित युवा ही कर सकते हैं और इसके लिए भी मौकरियों की कोई कभी नहीं बस काम को सीखने यानि हुनरमंद होनी की जरूरत है किसी भी संस्थान, आफिस और होटल को चलाने के लिए एक कुशल मैनेजर की जरूरत होती है जो हर काम को समझता हो और उसे मैनेज कर सकता हो होटल एरिंग में जो कैंडिडेट बेसिक स्किल्स सीख जाते हैं वो हॉस्पोटालिटि के किसी भी क्षेतर में काम कर सकते हैं ये इस सीखने की खास बात है इसलिए जो यूवा होटल मानेजमेंट में हुनरमंद हो रहे हैं वो आईटी कंपनी के केसिंग डिविजन में भी काम कर सकते हैं वो आर्म फोर्सेज में जा सकते हैं वो banking sector, hotel industry और transport sector जैसे railways में भी जाकर काम कर सकते हैं वो airline join कर सकते हैं, cabin crew या ground पर भी काम कर सकते हैं इसलिए जहां भी इस तरह के होनर की demand होती है जैसे guest relation, public relation या bartending का जो होनर है या food production का जो होनर है ये सब बहुत खास तरह के होनर हैं जिनको लग कर सीखने से बहुत से संभावनाय बन जाती है जहां बहुत कुछ संभाव है hotel industry की बात करें तो इसमें भी कई सारे ऐसे युवाओं की demand रहती है जिसमें उनकी ख्यमता के अनुसार, job मौजूद है hotel industry में communication का बड़ा रोल होता है जिसमें customer को अपने यहां की सुविधाओं की जानकारियां दी जाती है अब ही हम यहां पे बहुत सारा skills सीख रहे है सबसे पहले हम hospitality communication सीख रहे है हम customer से कैसे बात करेंगे, कैसे customer से deal करेंगे वो सब हम सीख रहे है और हम front of these skills सीख रहे है और F&B service skills, F&B production skills और बहुत सारा skills हम यहां सीख रहे है करियर के अफसर हर जगा मौजूद है बस आपको जागरूख होने की जरूरत है अगर आप जागरूख होकर अपने सपनों को पूरा करने के लिए कौशल प्रशिक्षन को अपनाते हैं तो निश्चित ही आपको अपनी मंजिल जरूर मिलेगी इसलिए हुनरमंद बने और अपने सपनों को साकार करें